हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to the exam master channel. और आर्मी स्कूल की जो वैकेंसी आई है 8000 पद के लिए, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि 8000 पद के लिए आर्मी स्कूल में एक टीचिंग वैकेंसी आई है, जिसमें आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके बारे में फॉर्म की जो डेट है, योग्यता है और सिलेक्शन प्रोसेस है, स्क्रीनिंग एग्ज़ाम का पैटर्न, इंटरव्यू टेस्ट और क्या ये परमानेंट है या संविदा, आर्मी स्कूल से रिलेटेड आज सारे नोटिफिकेशन की बात कर दी जाएगी। आपके मन में जो भी कंफ्यूजन है उन सब कंफ्यूजन का जो जवाब है वो आपको दे दिया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे आर्मी स्कूल की फॉर्म की जो डेट है। फॉर्म की जो डेट है वो 1 अक्टूबर से यहाँ पर 20 अक्टूबर तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। यानी फॉर्म भरने की जो तिथि है 1 अक्टूबर से 20 अक्टूबर शाम 5 बजे तक, 5 पीएम तक आर्मी स्कूल वैकेंसी के फॉर्म भरे जा सकते हैं। जनरल ओबीसी की जो फीस है फॉर्म भरने की वो 500 है, एससी एसटी की जो फीस है वो भी 500 है, ठीक है। यानी सबकी फीस जो है वो लगभग फॉर्म भरने की सेम है। एग्जामिनेशन सेंटर आप कहां कहां ले सकते हैं? इलाहाबाद, कानपुर, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर, लखनऊ, मेरठ, बरेली, नोएडा, दिल्ली, झांसी, देहरादून, जयपुर, जबलपुर, भोपाल और अदर एग्जामिनेशन सेंटर्स। तो ये कुछ प्रमुख सिटीज़ थी जहां पर आप इस एग्ज़ाम का सेंटर ले सकते हैं। अच्छा, अब यहां पर आर्मी स्कूल में पीजीटी और टीजीटी दो तरह के पद हैं, दो तरह की अलग-अलग योग्यताएं हैं। पीजीटी मान लीजिए आपका जिस सब्जेक्ट से आपने पीजी किया, जैसे आपने मान लीजिए इंग्लिश से किया है, तो आपको मास्टर डिग्री यानी एमए, ठीक है, मास्टर डिग्री एमए के साथ आपको बीएड भी मांगा है, तब आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसी संदर्भ में अब आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, हिंदी हो, अंग्रेजी हो, जो भी है, आप उसमें एमए किए हो प्लस बीएड किए हो, ठीक है, कॉम्बिनेशन की कोई बात नहीं की गई है। टीजीटी में अगर हम बात करें तो बैचलर डिग्री प्लस बीएड यही चीज़ है टीजीटी में। टीजीटी में आपका बीए, बीएससी, बीकॉम हो या जो भी है, उस हिसाब से आप जो है इसमें फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो टीजीटी के लिए आपको अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो योग्यता है वो बीए के साथ बीएड मांगा है। तो ये चीज़ आप लोग जान लीजिए कि अब आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है।
और पीआरटी के लिए graduate with BEd two year diploma या four year integrated course PRT वाले डाल सकते हैं, ठीक है। अब ये जो वैकेंसी है ये 8000 पद के लिए होनी है और इसका जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग का जो एग्ज़ाम डेट है वो 21-22 नवंबर को है। 22 नवंबर 21 नवंबर को आपका ऑनलाइन स्क्रीनिंग एग्ज़ाम की जो डेट है वो है और 4 नवंबर तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। रिजल्ट जो है वो 2 दिसंबर तक आ जाएगा। चलिए अब आर्मी स्कूल के बारे में जो मिथ्स हैं, जो कंफर्म नहीं है कि ये वैकेंसी रेगुलर है या वो है, तो यहाँ पर ये इसका नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन आप लोग चाहोगे तो सरकारी रिजल्ट वगैरह वेबसाइट से आप देख सकते हो। तो सबसे पहले कहा है कि there are 137 army public school, यानी एक सौ सैंतीस आर्मी पब्लिक स्कूल्स हैं अपने देश में जो कि वेरियस मतलब अलग-अलग स्थानों पर लोकेटेड हैं। यहाँ पर 8000 teachers rolls of these schools, ठीक है, a large number get turned over every year, यानी हर साल लगभग 8000 अध्यापकों को नियुक्ति किया जाता है और उधर से 8000 अध्यापक रिटायर्ड होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो सिलेक्शन का प्रोसेस है उसमें अब देखिए कहीं भी वहाँ पर उधर उसने जो है सीटेट क्वालिफाइड नहीं मांगा था, है ना। अगर मैं बात करूँ एलिजिबिलिटी में तो कहीं भी इसमें जो है सीटेट एग्जामिनेशन नहीं मांगा है, ठीक है। How to fill form clear है। तो सीटेट एग्जामिनेशन की बात फिलहाल नहीं की, लेकिन सीटेट वैलिड होगा आर्मी में, ये जान लीजिए। बिना सीटेट क्वालिफाइड सीबीएसई रखेगा नहीं। तो पहला क्या है, स्क्रीनिंग एग्जाम के बारे में बात करते हैं। जो आपका स्क्रीनिंग एग्जाम है उसकी हम बात करते हैं। यहाँ पर स्क्रीनिंग एग्जाम में होता क्या है, देखिए ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, यानी टेस्ट जो होगा वो ऑनलाइन मोड पे होगा, जैसे आप नवोदय वगैरह का देते हो। 21 और 22 नवंबर 2020 को होगा ये वाला टेस्ट जो आप फॉर्म भरोगे, ठीक है। और इसके बाद आपको एक स्कोर कार्ड मिलेगा, मतलब उनका जो क्राइटेरिया है क्वालिफाई करने का, उसमें आपको एक स्कोर कार्ड मिलेगा। वो स्कोर कार्ड तीन साल तक के लिए वैलिड रहेगा और उस स्कोर कार्ड की मदद से आप लोग जो आर्मी स्कूल क्षेत्रीय, जैसे इलाहाबाद आर्मी स्कूल में वैकेंसी आई 10 टीचर, 20 टीचर, 50 60 टीचर की, तो वहाँ पर आपको लोकल न्यूज़पेपर या उसकी वेबसाइट पर अनाउंसमेंट, ऐसे जो है सूचना वैकेंसी की दी जाती है, वहाँ पे जाइए आप इंटरव्यू दीजिए। अच्छा, ये पद जो है रेगुलर और संविदा दोनों पर भरे जाते हैं, ठीक है।
पोस्ट जो है जब अनाउंसमेंट होगी भर्ती की, जैसे मान लीजिए आपने ऑनलाइन स्क्रीनिंग पास कर लिया, ठीक है, आपने एलिजिबिलिटी दी, 21-22 नवंबर को ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट पास किया, अब आपको एक मार्कशीट मिल जाएगी, जैसे सीटेट की मार्कशीट मिलती है एलिजिबिलिटी वाली, वैसे आर्मी स्कूल का एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा। ये स्कोर कार्ड आपको तीन साल वैलिड रहेगा। अब उस तीन साल के भीतर जितने आर्मी स्कूल में वैकेंसी आएगी, चाहे रेगुलर आए चाहे संविदा आए, दोनों टाइप की आती है। नोटिफिकेशन में यह स्पष्ट लिखा रहता है कि भाई ये वैकेंसी हम दस टीचर के लिए रेगुलर निकाल रहे हैं, रेगुलर टीचर्स को वो कहीं भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं पूरे भारत के अंदर किसी भी स्टेट में। और संविदा वालों का आपको मतलब फिक्स अवधि रहेगी कि भाई इतने समय के लिए, पाँच साल के लिए या दस साल के लिए या तीन साल के लिए आपको हम इतनी सैलरी पर रख रहे हैं। समझ गए? तो दो तरह से वैकेंसी होती है, यहाँ पर दोनों दिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ है, the holding score card by itself does not eligible you to appointment as teacher in army. मतलब स्कोर कार्ड आपको अपॉइंटमेंट की गारंटी नहीं देता, लेकिन इस स्कोर कार्ड की मदद से आप आने वाली वैकेंसी जो स्कूल बेस्ड पर निकलती है उसमें आवेदन कर सकते हो, ठीक है। स्टेज टू पे होता है इंटरव्यू। जी हाँ दोस्तों, as stated note para two above जो है रिस्पेक्टिव स्कूल्स क्या करेंगे, वैकेंसी अनाउंस करेंगे और आपसे स्कोर कार्ड के जरिए आप फॉर्म भर सकते हो। मान लीजिए कि जो पास नहीं है ये वाला स्क्रीनिंग वो फॉर्म नहीं भर पाएगा, जो पास है वो फॉर्म भरेंगे, फिर उनका इंटरव्यू होगा, ठीक है। और तीसरे नंबर पर है इंटरव्यू के बाद क्या होगा, evaluation of teaching skill and computer proficiency, यानी इंटरव्यू के बाद आपका टीचिंग स्किल में इवैल्यूएशन मूल्यांकन किया जाएगा और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी में आपका मूल्यांकन होगा, ठीक है। Stage two and three will be held tandem under the agency's board of administration at the headquarter commandant school management, यानी स्कूल मैनेजमेंट का जो हेडक्वार्टर होगा उनके द्वारा ये इंटरव्यू यानी दो और आपका टीचिंग एलिजिबिलिटी ये उसके द्वारा होगा, ठीक है। ये स्क्रीनिंग आर्मी स्कूल की जो है फॉर्म के थ्रू हो रही, लेकिन वो दूसरा फॉर्म फिर से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, इंटरव्यू और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी और टीचिंग स्किल वाला, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बात करें अपॉइंटमेंट जो है वो C B S E A W S rules के द्वारा होगी। Interview shall be group of school, है ना, स्कूल के कुछ सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे जो आपका इंटरव्यू लेंगे। अथॉरिटीज कंडक्टिंग इंटरव्यूज में कैरी आउट एडिशनल स्क्रीनिंग, है ना, candidature if the number of candidates is large. अगर ज़्यादा मात्रा में आ गए तो वो जो है आपसे जो है कुछ अलग से एडिशनल स्क्रीनिंग भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी तीन पदों के लिए आप आर्मी स्कूल का फॉर्म जो है वो भर सकते हो। तो मुझे नहीं लगता कि अब कोई कंफ्यूजन है। इसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए 40 साल एज है, फिर अपने अपने रिजर्वेशन के हिसाब से 5 साल 10 साल छूट है, फिजिकल हैंडीकैप या जो भी आपका रिजर्वेशन है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो आगे चल करके क्या है, एग्ज़ाम सेंटर हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया, एग्ज़ाम का पैटर्न, ठीक है। यहाँ पर एक पूरी लिस्ट है नोटिफिकेशन में कहाँ कहाँ आप सेंटर ले सकते हो, ठीक है। इसके बाद पीजीटी में क्या होगा कि master degree BEd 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 BEd, ठीक है। English, Hindi, history, geography, economics, political science, math, physics, chemistry, bio, biotech सब की सीटें हैं पीजीटी में भी, टीजीटी में भी। कहीं पर भी सीटेट अभी नहीं मांगा है। आप लोग बीएड और एमए के साथ पीजीटी कर सकते हो, बीए और बीएड के साथ टीजीटी कर सकते हो, और एलिमेंट्री वाले चार साल वाले क्या कर सकते हैं, पीआरटी का फॉर्म भर सकते हैं। तो अब इस तरह से अगर अब आपको कोई कंफ्यूजन है ओवर एंड ऑल, सबसे पहले आर्मी स्कूल का फॉर्म भरो, आर्मी स्कूल का स्कोर कार्ड लो। स्कोर कार्ड की मदद से जिस जिस ज़िले में जिस जिस स्कूल में अलग अलग वैकेंसी आती है, पचास पद, साठ पद, सौ पद, दो सौ पद, उसी हिसाब से सारे कैंडिडेट वहाँ अप्लाई करते हैं अपने उसी स्कोर कार्ड के माध्यम से। अच्छा, स्कोर कार्ड प्राप्त करने के बाद आपको कोई रिटर्न एग्जाम नहीं देना है, केवल इंटरव्यू होगा और आपका टीचिंग क्षमता का मूल्यांकन, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का मूल्यांकन होगा। उसके बाद अगर आप पसंद आए तो आर्मी स्कूल में जैसी वैकेंसी होगी, रेगुलर भी होती है, संविदा भी होती है, तो जैसी होगी या तो आप रेगुलर हो जाएंगे या संविदा पर हो जाएंगे, तो बस इस तरह जो है आपको नौकरी मिल जाएगी। तो एक अक्टूबर से बीस अक्टूबर के बीच में आप ये फॉर्म भर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। अच्छा, अब ऑनलाइन स्क्रीनिंग एग्जाम में क्या पूछा जाएगा आर्मी के, तो बिल्कुल ये उसी तरह का टेस्ट होगा जैसे आपने केवीएस या नवोदय का दिया होगा एग्ज़ाम, उसी तरह ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जिसमें आपको कुछ लैंग्वेज के, हिंदी अंग्रेजी के, जनरल करंट अफेयर वगैरह के क्वेश्चन, तो इस तरह से ऑनलाइन जो है टेस्ट होगा जैसे सीटेट का टेस्ट होता है। अब इसके अलग अलग विषय होते हैं, ठीक है। तो उस तरह से ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट पास करिए, इंटरव्यू दीजिए और उसके बाद संविदा या रेगुलर जैसी वैकेंसी होगी उस पर आपका सिलेक्शन होगा। तो फिलहाल 8000 पद लगभग हर साल भरे जाते हैं पूरे देश में। अब इन 8000 में अगर आपको कहीं एक सीट मिल जाती है तो you are good. तो भैया आप आशा करता हूँ कि कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का कोई लोचा नहीं है यहाँ पर आर्मी स्कूल में, और सीटेट का भी कोई कहीं पर जिक्र नहीं है। तो ठीक से नोटिफिकेशन एक बार आप लोग भी देख लीजिएगा और आवेदन कर दीजिएगा। अगर अब भी कोई कंफ्यूजन है तो नीचे आप लोग कमेंट कर दो और मैं आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर कर दूंगा। कमेंट में बताइए कि अब क्या कंफ्यूजन बचा है। Thank you so much, bye bye, take care. Video like करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें।